नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऐसी आयुर्वेदिक दवा के बारे में जो कि बहुत सारी बीमारियों को ठीक करने में हेल्प करती है। दोस्तों ये एक आयुर्वेदिक medicine है जो बिना किसी साइड इफेक्ट के काम करती है, लेकिन सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स के बारे में जो कि हम लोगों के अंदर होती है जिसमें ये medicine काम आएगी। दोस्तों बहुत सारी कॉमन प्रॉब्लम जैसे कि लीवर की समस्या, अगर आपको कोई भी लीवर की समस्या है, लीवर सही ढंग से काम नहीं कर पा रहा, स्किन की समस्या है, स्किन में प्रॉब्लम आ रही है, स्किन में रफनेस है, इनडाइजेशन यानी अपच की समस्या, एसिडिटी की समस्या है, बहुत ज़्यादा पेट में गैस की समस्या बन रही है, बॉडी में पेन हो रहा है, दर्द होता है, बर्निंग का सेंसेशन है यानी कि हाथ पैरों में जलन का अनुभव हो रहा है, झुंझुनाहट हो रही है, ये सब कॉमन समस्याएं आपको होती है। इसके अलावा थकान, कमज़ोरी, अकड़न यानी कि स्टिफनेस की समस्या, फीवर की समस्या भी अक्सर लोगों में होती है। दोस्तों अगर ये सारी समस्याएं आपको होती हैं और कॉमन प्रॉब्लम आपको ये सारी हो रही हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं अमृतारिष्ट सिरप। दोस्तों अमृतारिष्ट सिरप जो है ये कई कंपनियों के द्वारा मार्केट में आता है, लेकिन हम लोग जो बात कर रहे हैं ये आता है मुल्तानी की तरफ से, यानी मुल्तानी फार्मा की तरफ से। दोस्तों साढ़े चार सौ एम एल सिरप की एम आर पी एक सौ पचासी रुपये होती है, प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे आपको मिल सकती है। अगर हम लोग बात करें इसके बारे में दोस्तों, ये एक प्रकार का मिक्स, मिश्रण होता है, एक प्रकार का मिक्सचर होता है आ, जो कि बहुत सारी बीमारियों में यूज़ होती है। ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स आगे हम लोग बात करेंगे कि किन किन समस्याओं को कैसे कैसे ये बेनिफिट करती है। दोस्तों कंपोजिशन की बात करें तो पूरी तरह से नेचुरल होता है। इसके अंदर में गिलोय, बिलवा यानी बेल, इसके अलावा इसमें सेवनाका, गैमर, गम्हार बोलते हैं इसको हम लोग, इसके अलावा इसमें पटाला होता है, अग्नि मंथा होता है, सलपर्णी या सालपर्णी बोल सकते हो, ब्राहाटी, ब्राह्मणी, कंटकारी, गोक्षुरा, जीरा, प्रपथ, इसके अलावा इसमें सप्तपर्णी होता है और जिंजर मिलाया गया है। दोस्तों ये सारी चीज़ें और साथ में इसके अंदर में पीपल, यानी कि जो आपने कई बार उसमें जब आपको खांसी आती है ना तो आप पीपल कभी ना कभी खाए होंगे लंबी वाली, वो भी इसके अंदर में मिलाई गई है। यानी पूरी तरह से जितनी भी नेचुरल चीज़ें होती हैं सभी इसके अंदर में मिलाई गई हैं। तो इसका कंपोजिशन तो हो गया। अब बात करते हैं बेनिफिट के बारे में, यूज़ क्या क्या होता है इसका। तो ये आपकी लीवर डिसऑर्डर्स को दूर करती है, लीवर की जितनी भी समस्याएं होती हैं उसमें आप इसको ले सकते हैं, यानी लीवर को ये मेंटेन करती है। टायर्डनेस यानी थकान को दूर करती है, डिबिलिटीज़ को दूर करती है, आप में फीवर को रिड्यूस करने का ये काम करती है, हेल्थ की रिकवरी को बूस्ट करती है, यानी कि जल्दी आपकी हेल्थ रिकवरी हो पाती है। पेन में अगर आपको बॉडी में कहीं पेन हो रहा है पूरी बॉडी में, उसमें रिलीव करती है। बर्निंग सेंसेशन हो रहा है आपको, जैसे कि मैंने शुरू में बताया आपको टिंगलिंग या जलन का अनुभव हो रहा है, झुंझुनाहट हो रही है, तो उसमें इसे ले सकते हैं। इनडाइजेशन की समस्या में इसे दिया जाता है, इनडाइजेशन की समस्या को भी ये ठीक करती है। अगर बात करें इसकी डोज के बारे में लेना कैसे है, तो इसको हम लोग 10 से 20 ml ले सकते हैं, यानी जिस प्रकार की समस्या है उस तरह का अमाउंट, कम है तो 10 ml, ज़्यादा है तो 20 ml। कैसे यूज़ करना है, पानी के साथ में इसको यूज़ करना होता है, ठीक है। आ, और इसे आपको आ, जैसे पानी 10 ml आप दवा लीजिए, 10 ml पानी लीजिए, दोनों को मिक्स कर लीजिए और फिर खाना खाने के बाद इसको पी लीजिए। दोस्तों अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो पूरी तरह से नेचुरल medicine है जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, नेचुरल एक्सट्रैक्ट से बनाया गया होता है। दोस्तों ये था वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की अमृतारिष्ट सिरप के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।